प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं डॉक्टर सोहनराज परमार, सहायक आचार्य हिंदी, राजकीय महाविद्यालय बाड़मेर। आज हम छायावादी काव्य धारा के प्रमुख कवि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित गीति काव्य आंसू के अंतिम पद्यांश को पद्यांश को पढ़ रहे हैं और जयशंकर प्रसाद लौकिक प्रेम के विशद वर्णन के साथ आध्यात्मिक प्रेम का भी अंकन करते हैं। उसी क्रम में आज हम आंसू के अंतिम जो पद हमारे पाठ्यक्रम में समाहित है, उनका अध्ययन करेंगे। वह गर्व रूप था केवल, या हृदय रहा, या रहा हृदय भी उसमें। जड़ता की सब माया थी चैतन्य समझकर मुझमें। मेरे जीवन की उलझन बिखरी थी उनकी अलकें। पीली मधुमदिरा के थी बंद हमारी पलकें। जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित गीति काव्य आंसू, और इसमें कवि ने प्रियतमा के रूप आकर्षण और अपने प्रेम की गंभीरता का सरस चित्रण करते हुए लिखा है। कवि प्रसाद वर्णन करते हैं कि वह गर्व रूप था केवल या हृदय रहा भी उसमें, जड़ता की सब माया थी चैतन्य समझकर मुझमें। कवि प्रसाद चित्रण करते हुए कहते हैं कि प्रिया का ऐसा अनोखा एवं आकर्षक रूप क्या केवल रूप सौंदर्य का गर्व ही था अथवा उसमें कोमल भावनामय हृदय भी विद्यमान था। वह गर्व रूप था केवल या हृदय रहा भी उसमें भी उसमें। कवि प्रसाद कहते हैं कि प्रिया का ऐसा अनोखा एवं आकर्षक रूप क्या केवल रूप सौंदर्य का गर्व ही था अथवा उसमें कोमल भावनाओं से परिपूर्ण हृदय भी विद्यमान था। जड़ता की सब माया थी चैतन्य समझकर मुझमें। कवि कह रहे हैं कि मैं तो उसके प्रेम के योग्य नहीं था, मुझमें केवल जड़ भावनाएं थी, मुझमें तो जड़ता थी, परंतु उस प्रिया ने मुझे सजीव मानकर, मुझमें सजीवता मानकर अपना लिया था और जड़ता के भ्रम में भी मुझे अपना प्रियजन मान लिया था। जड़ता की सब माया थी चैतन्य समझकर मुझमें, जड़ता के भ्रम में भी मुझे अपना प्रियजन मान लिया था। मेरे जीवन की उलझन बिखरी थी उनकी अलकें, पीली मधुमदिरा किसने थी बंद हमारी पलकें। कवि फिर कहता है कि प्रियतमा की बिखरी हुई केश राशि के आकर्षण में मेरा जीवन भी उलझ गया था। मेरे जीवन की उलझन बिखरी थी उनकी अलकें, अलकें यानी बाल या केश। कवि फिर चित्रण करते हुए लिखता है कि प्रियतमा की बिखरी हुई केश राशि के आकर्षण में मेरा जीवन भी उलझ गया था और अपनी सुध बुध खोकर मेरा मन भी निरंतर उन्हीं में बंधा रहता था। पीली मधुमदिरा किसने थी बंद हमारी पलकें। मैं इस आनंद में इतना भाव विभोर था कि इस बीच किसी ने मेरे जीवन की संपूर्ण मादक सुरा, कहने का भाव यह है कि मेरे जीवन का संपूर्ण उल्लास और प्रेम की मधुर भावना को आकर पी लिया। कहने का भाव यह है कि पलक झपकते ही कोई मेरे जीवन के समस्त सुखों को चुरा करके ले गया था। विष प्याली जो पीली थी वह मदिरा बनी नयन में, सौंदर्य पलक प्याले का अब प्रेम बना जीवन में। मादकता से आए तुम संज्ञा से चले गए थे, हम व्याकुल पड़े बिलखते थे उतरे हुए नशे से। कवि कह रहे हैं कि विष प्याली जो पीली थी वह मदिरा बनी नयन में। कवि चित्रण करता है कि प्रियतमा के रूप सौंदर्य का मोह अथवा उनके इंद्रिय सुखानुभूति विष की प्याली के समान क्षणिक अथवा आकर्षण से युक्त थी, किंतु उसकी परिणति पहले तो नेत्रों में प्रेम रूपी नशे में व्याप्त रही तथा फिर जीवन में मधुर प्रेम के रूप में बदल गई। विष प्याली जो पीली थी वह मदिरा बनी नयन में।
कवि कहते हैं कि प्रियतमा के रूप सौंदर्य का मोह विष की प्याली के समान क्षणिक और आकर्षण से युक्त था, किंतु उसकी परिणति पहले तो नेत्रों में प्रेम रूपी नशे में व्याप्त रही तथा फिर क्या कह रहे हैं, सौंदर्य पलक प्याले का अब प्रेम बना जीवन में। पहले तो नेत्रों में प्रेम रूपी नशे में व्याप्त रही तथा फिर जीवन में मधुर प्रेम के रूप में बदल गई। कवि का आशय यह है कि प्रारंभ में भौतिक प्रेम का नशा रहा, लेकिन बाद में वह आत्मिक प्रेम में परिणत होकर जीवन पथ का संबल बना। यहाँ कवि लौकिक प्रेम के साथ साथ अलौकिक प्रेम की भी बात कह रहे हैं और कह रहे हैं कि प्रारंभ में जो भौतिक प्रेम का नशा रहा वह बाद में आत्मिक प्रेम के में बदल गया और मेरे जीवन पथ का एक सहारा बन गया। मादकता से आए तुम संज्ञा से चले गए थे, हम व्याकुल पड़े बिलखते थे उतरे हुए नशे से। कवि कहता है कि प्रियतमा मेरे जीवन में मादक या आनंददायक मोहक रूप में आई, परंतु बाद में वह संज्ञा रूप में चली गई, अर्थात मुझे भी होश से शून्य करके चली गई। मादकता से आए तुम संज्ञा से चले गए थे, हम व्याकुल पड़े बिलखते थे उतरे हुए नशे से। कवि कह रहा है कि प्रेमी जन के चले जाने से मैं विरह व्यथा से बिलख रहा हूँ तथा मेरा प्रेम का वह मादक नशा भी उतर गया है और मादक नशे के उतर जाने से अब हम व्याकुल से दिखाई पड़ रहे हैं, हम व्याकुल और बिलख रहे हैं। विरह व्यथा से मैं बिलख रहा हूँ तो मेरा प्रेम का वो मादक नशा भी एकदम उतर गया। आगे कवि कह रहा है, नाविक इस सूने तट पर किन लहरों में खेलाया, इस बियड़ वेला में क्या अब तक था कोई आया, उस पार कहाँ फिर जाऊं तम के मलिन अंचल में, जीवन का लोभ नहीं वह वेदना छदमय छल में। कवि जयशंकर प्रसाद कहते हैं कि मेरी विरह जनित प्रेम की वेदना भूति, वेदना अनुभूति चरम पर पहुंच गई है। तब वह अपने व्यथित मन से ही प्रश्न करता हुआ कहता है कि नाविक सूने तट पर किन लहरों में खेलाया, मेरे मेरे हृदय रूपी नाविक, तुम तुम मेरे जीवन रूपी नाव को किन ऊँची ऊँची तरंगों से होकर इस सुनसान तट पर खेकर लाए हो? इस सुनसान शून्य समुद्र के तट पर क्या आज तक कोई व्यथित व्यक्ति आया है? नाविक के सूने तट पर किन लहरों में खेलाया? इस बीहड़ वेला में क्या अब तक था कोई आया? और वो कह रहे हैं कि इस सुनसान समुद्र तट पर क्या आज तक कोई व्यक्तित व्यक्ति, कोई दुखी व्यक्ति आया है? प्रश्न करते हुए कवि कह रहे हैं कि बीहड़ बीहड़ यानी सुनसान। इस बीहड़ सुनसान जगह पर, समुद्र के तट पर क्या कोई व्यथित व्यक्ति कभी आया है? कवि अत्यधिक दुखी मन से कहता है कि मैं वेदना की चरम में अतीन्द्रिय लोक की सीमाओं में पहुँच गया हूँ। उस पार कहाँ फिर जाऊँ तम के मलिन अंचल में? जीवन का लोभ नहीं वह वेदना छदम में शल में। कवि यहाँ कह रहा है कि मैं, मेरे वेदना की चरम स्थिति आ गई है और मैं अतीन्द्रिय लोक की सीमाओं में पहुँच गया हूँ। इस संसार का अंचल अंधकार से अत्यधिक मलिन हो रहा है। ये संसार छल कपट से व्याप्त दिखाई दे रहा है। ऐसे अंधकार या निराशामय संसार में अब जीवन के प्रति किसी भी प्रकार का मेरा मोह नहीं रह गया। मैं तो ऐसा स्थान चाहता हूँ जहाँ मुझे शांति मिले, जहाँ न किसी प्रकार का छल कपट धोखा हो और अपने द्वारा भोगे गए कटे अनु, कटु अनुभवों को भी एकदम भूल सकूँ। इस तरह कवि ये चाहता है कि मुझे एकांत जगह मिले, संसार में एकांतता की अभिलाषा रखता है और कहता है कि मुझे जीवन का कोई लोभ नहीं है, मुझे तो ऐसे अंधकारमय या निराशामय संसार में अब जीवन के प्रति किसी भी प्रकार का मोह नहीं रह गया है। मैं तो ऐसा शांतिपूर्ण स्थान चाहता हूँ जहाँ किसी प्रकार का छल कपट नहीं हो और जीवन में भोगे गए दुखों और कष्टों को भूल सकूँ। मैं तो ऐसी एकांत जगह की इच्छा रखता हूँ।
प्रत्यावर्तन के पथ में पद चिन्ह शेष रहा है, डूबा है हृदय मरुस्थल आँसू उमड़ रहा है। चमकूँगा धूल कणों में सौरभ हो उड़ जाऊँगा, पाऊँगा कहीं तुम्हें तो ग्रह पथ में टकराऊँगा। कवि जयशंकर प्रसाद कहते हैं कि प्रत्यावर्त प्रत्यावर्तन के पथ में पद चिन्ह शेष रहा है। प्रत्यावर्तन यानी लौटने, यानी अब मैं ऐसी स्थिति में पहुँच गया हूँ कि वापस लौटने के लिए जो रास्ता है उस रास्ते पर कोई मेरे पैरों का चिन्ह है वो शेष नहीं रहा है, जिनको देख करके मैं वापस लौट सकूँ। कहने का भाव है, कवि कहता है कि मैं प्रियतम के प्रेम में अतीन्द्रिय लोक में बहुत आगे निकल चुका हूँ कि पुनः संसार में लौटना चाहूँ तो भी मुझे मार्ग नहीं मिलेगा। डूबा है हृदय मरुस्थल आँसू नद उमड़ रहा है। जिस हृदय रूपी रेगिस्तान की रेत पर मेरे पैरों के चिन्ह अंकित थे, अब वहाँ पर वे चिन्ह मिट गए हैं और उस रेगिस्तान के स्थान पर अब वेदना रूपी विशाल समुद्र उमड़ रहा है। कहने का भाव यह है कि वापस लौटने का मार्ग बतलाने वाले पैरों के चिन्ह दिखलाई नहीं दे रहे हैं, इसलिए इस प्रेम सागर में निमग्न रहने से ही मुझे आनंद मिल रहा है। चमकूँगा धूल कणों में सौरभ हो उड़ जाऊँगा, पाऊँगा कहीं तुम्हें तो ग्रह पथ में टकराऊँगा। कवि कहता है कि विरह वेदना के कष्ट में धूल कणों में चमकने लगूँगा और मकरंद के समान उड़ जाऊँगा, मकरंद बनकर उड़ जाऊँगा। तब अपने प्रीतम को यदि कहीं पर पा लूँगा तो कठिन से कठिन अवरोध और कठिनाइयों से भी टकरा जाऊँगा। इस तरह प्रियतम से मिलन की आशा में जो विभिन्न बाधाएँ आएगी, जो विभिन्न कष्ट आएँगे, उन कष्टों को भी सहर्ष सहन कर लूँगा, क्योंकि मेरी चाह प्रियतम से मिलन की ही है। दुख सुख में उड़ता गिरकर संसार तिरोहित होता, सब सुमन मनोरथ अंजलि बिखरा दी इन चरणों में। कुछ लोन कीट सा इनके कुछ है मकरंद कणों में। सब सुमन मनोरथ अंजलि बिखरा दी इन चरणों में। कवि कहता है कि मैंने अपनी मन की भावना रूपी पुष्पांजलि प्रीतम के चरणों में अर्पित कर दी है, प्रीतम के चरणों में भेंट कर दी है। मैं अपने मनोरथ का समर्पण विनम्र भाव से कर चुका हूँ। कुछ लोन कीट सा इनके कुछ है मकरंद कणों में, परंतु हे प्रियतम, तुम इसे कीड़ों के समान मत कुचलो, क्योंकि इस अंजलि के पुष्पों में मेरी भावनाओं के पराग कण भी विद्यमान है। कहने का भाव यह है कि मेरी सुकोमल भावनाओं को जरा भी ठेस मत पहुंचाओ, यही मेरा विनम्र निवेदन है। दुख सुख में उठता गिरता संसार तिरोहित होगा, मुड़कर न कभी देखेगा किसका हित अनहित होगा। दुख सुख में उठता गिरता संसार तिरोहित होगा। कवि वर्णन करते हुए कहता है कि ये संसार निरंतर गतिशील और परिवर्तनशील है। इस संसार की धारा में सुख और दुख के किनारों का स्पर्श करती हुई ये सृष्टि की धारा निरंतर प्रवाहमान रहती है। कहने का आशय यह है कि संसार में सुख और दुख निरंतर आते जाते रहते हैं। कभी सुख आता है तो कभी दुख आता है। जीवन में सम स्थिति कभी भी नहीं रहती। इस चिरंतन गतिशीलता में जब सृष्टि का अंत होगा, दुख सुख में उठता गिरता संसार तिरोहित होगा, मुड़कर न कभी देखेगा किसका हित अनहित होगा। कह रहे हैं कि इस निरंतर गतिशीलता में, सतत गतिशीलता में जब इस संसार का अंत होता है तो नियति यह नहीं देखती है कि इसके तिरोहित होने में किसका हित है और किसका अहित हुआ है। ये नियति नहीं देखती है, विधाता ये कुछ भी नहीं देखता। मुड़कर न कभी देखेगा किसका हित अनहित होगा। इसकी है वो चिरंतर गतिशीलता में जब सृष्टि का अंत होता है तो नियति पीछे मुड़कर ये नहीं देखती है कि इसके तिरोहित होने में किसका हित होगा और किसका अनहित होगा या किसका अहित हुआ होगा। जीवन के मार्ग पर आगे बढ़ने वाले मानव फिर पीछे मुड़कर कभी भी नहीं देखते हैं। उसे तो गतिशील रहने के अतिरिक्त कुछ सोचने की सोचने के लिए समय नहीं मिलता है। फिर कवि कहता है, मानव जीवन वेदी पर परिणय हो विरह मिलन का, दुख सुख दोनों नाचेंगे हैं खेल आँख का मन का। कवि कहता है कि मनुष्य के जीवन में सुख और दुख की असीमित स्थिति है। सुख और दुख की असीमित स्थिति है। इन दोनों में संतुलन और समन्वय होने से ही मानव जाति का कल्याण है। मानव जाति का कल्याण इन दोनों के सुख और दुख के सामंजस्य और समन्वय से संभव है। मानव जीवन वेदी पर परिणय हो विरह मिलन का। मानव की जीवन रूपी वेदी पर सुख और दुख दोनों का, विरह और मिलन दोनों का मधुर परिणय मिलन होता रहे। मानव के जीवन में सुख और दुख का खेल निरंतर चलता रहे, परंतु इन दोनों को देखने और समझने में भले ही भिन्नता लगती हो, फिर भी इनका समान भाव से स्वागत करना चाहिए। सुख दुख दोनों नाचेंगे हैं खेल आंख का मन का, परंतु इन दोनों को देखने और समझने में भले ही भिन्नता लगती हो, फिर भी इनका समान भाव से स्वागत करना चाहिए। दुख को सुखमय मानने से जीवन आनंदमय प्रतीत होता है। यहाँ बौद्ध दर्शन के दुखवाद का प्रभाव भी स्पष्ट दिखाई देता है। इसके अलावा संसार गतिशील है और परिवर्तनशील है। सुख और दुख निरंतर आते जाते रहते हैं, इसका भी उल्लेख कवि प्रसाद ने किया है। धन्यवाद।